Hello friends, welcome to my channel hashtag creative arti porwal। दोस्तों मैं हूं आरती और आज मैं नीट स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस लेकर आई हूं। जी हां दोस्तों, एमसीसी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर एक अर्जेंट और इम्पोर्टेंट नोटिस निकाली है नीट कैंडिडेट्स के लिए। तो पूरी न्यूज़ आपको मैं विस्तार से बताऊंगी, लेकिन उसके पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर भी करिएगा। चलिए दोस्तों, आपको पूरी न्यूज़ बताती हूँ। एमसीसी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर जो नोटिस जारी की है, candidates who want to apply for JIPMER internal seats of JIPMER Puducherry and Karaikal should note the following instruction issued by JIPMER for round 2 of UG counselling 2020 and upload their domicile certificates on the link provided within stipulated time. For further information please see JIPMER website. जी हाँ दोस्तों, ये पूरी न्यूज़ थी जिसमें आपको बताया गया है कि जो राउंड टू की काउंसलिंग है उसके लिए आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो उसका लिंक जो प्रोवाइड किया गया है उस पर आपको टाइमली अपलोड करना है, रजिस्टर करवाना है। और जो नोटिस है फॉर पुडुचेरी डोमिसाइल कैंडिडेट्स के लिए, it may be noted that JIPMER internal category refers to seats allotted for candidates with the Puducherry domicile in order to ensure that only eligible candidates apply under JEI category. The domicile and the category certificates of applicants under this category will be verified before being allotted seats in the second round of counseling, and candidates who choose JIPMER internal category in JIPMER Puducherry and JIPMER Karaikal during the second round of counseling for MBBS seats should fill an online form and upload the domicile certificates. The link for this online form is available. This form should be submitted on or before 18 November 2020. जी हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको 18 नवंबर से पहले या 18 नवंबर तक उस फॉर्म को फिल करना है जो कि ऑनलाइन साइट पर उपलब्ध है। और इस पे वही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं जो पुडुचेरी और कराईकाल के डोमिसाइल हों और बाकी अलग स्टेट्स के नहीं कर सकते हैं सेकेंड राउंड काउंसलिंग के लिए। Only such candidates who upload a valid domicile certificate through the above form within due date will be considered for allotment and or admission under JIPMER internal JEI category in the second round of online counseling. तो दोस्तों ये जो कराईकाल और पुडुचेरी के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि वहीं के रहने वाले हैं, तो जल्दी से वो जो वेबसाइट है उस पर ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर दें ताकि वो सेकंड काउंसलिंग के लिए एप्लीकेबल हो सके। तो दोस्तों अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.